दोस्तों, मैं अनिल सैनी, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर, जिसमें मैं आज आपके लिए एक ऐसा नया वीडियो लेकर आया हूँ। मैं आज आपको ब्रिक के बारे में कुछ टेस्ट, एक टेस्ट है उसके बारे में बताऊंगा, जो कि Shape और साइज़ का टेस्ट किया जाता है। हमने बुक्स में तो कई बार पढ़ा होगा कि ब्रिक का Shape और साइज़ कैसा होना चाहिए, लेकिन हम इसको साइट पर कभी नहीं करते, जो कि आज मैं आपको साइट पर ये टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो आप मेरे वीडियो को लगातार देखते रहिए इस टेस्ट को देखने के लिए, और देखने से पहले लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपके साथी फ्रेंड्स को भी ये पता चले कि ब्रिक ब्रिक का Shape एंड साइज़ का टेस्ट कैसे किया जाता है। तो ये देखिए, bricks का कुछ यहाँ पे चट्टा लगा हुआ था, मैंने इसमें से रैंडमली ट्वेंटी bricks को चूज़ किया और उनको इस तरीके से रख दिया है। तो फर्स्ट स्टेप में हम bricks को इस तरीके से रखते हैं लेंथ के अकॉर्डिंग। लेंथ के अकॉर्डिंग ये मैंने यहाँ पर ट्वेंटी bricks को रखा हुआ है। आप काउंट भी कर सकते हैं, यहाँ से काउंटिंग कर सकते हैं। यहाँ से ट्वेंटी bricks को मैंने इस तरीके से रखा हुआ है। काउंट करेंगे इधर से किस तरह किसी भी डायरेक्शन से, क्योंकि हमारे यहाँ पे लेंथ थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, या फिर हमारे पास जिस चीज़ से हम मेज़र करेंगे टेप से, अगर हमारे पास छोटा टेप है तो हमारे, इसलिए मुझे दो लाइन लगानी पड़ी, वरना मेरे पास थोड़ा छोटा टेप है जिससे हम मेज़र करेंगे इसकी लेंथ को। और अगर हमारे पास लेंथ ज़्यादा है तो हम क्या कर सकते हैं, इसको पूरी लेंथ में बिछा सकते हैं ट्वेंटी bricks को। तो दोस्तों, ये मैंने ट्वेंटी bricks को रखा हुआ है। अब यहाँ पे ये देखते हैं, मेज़र करते हैं कि इनकी लेंथ कितनी है, और फिर उनको उस, उस लेंथ को हम रेफरेंस वैल्यू से मैच करेंगे। तो यहाँ से मैंने इनको मेज़र करना स्टार्ट किया है। ये देखिए, यहाँ से मैं इसको मेज़र करता हूँ तो फर्स्ट रो में जो लेंथ है bricks की, जो लेंथ आएगी वो हमारी आ रही है लगभग, ये है two hundred twenty eight something आ रखी है। तो हम इसको मेजर कर लेते हैं टू हंड्रेड ट्वेंटी एट। और दूसरी लेंथ को मेजर करते हैं, दूसरी लेंथ को भी मेजर कर लेते हैं इसी तरीके से। ये देखिए, जब हमने दूसरी लेंथ को मेजर किया तो इसकी लेंथ आई है two hundred twenty two, sorry two hundred thirty two, half half उसमें आ रखी थी, हाफ इसमें आ रखी, तो हम इसे टू हंड्रेड थर्टी थ्री बोल देते हैं। और वहाँ पे आ रखी थी two two hundred twenty eight. हम जब इन दोनों लेंथ को ऐड कर लेंगे जब हम इनको ऐड करेंगे तो हमारी अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो आएगी, ये देखिए दोस्तों, मैंने दोनों लेंथ को ऐड किया तो हमारी टोटल लेंथ आई है four hundred sixty one centimetre. अब इसी प्रकार हम क्या करते हैं, ब्रिक को दूसरी डायरेक्शन से बिछा करके फिर उसकी विड्थ को मेज़र करेंगे। तो हम मेज़र करते हैं, थोड़ा bricks को एडजस्ट कर लेते हैं जिस टाइप से हमें मेज़र करना होगा। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसको विड्थ के अलोंग मेज़र करेंगे। तो मैंने इसको ट्वेंटी bricks को विड्थ के अलोंग रखा हुआ है और यहाँ से हम इसको मेज़र करेंगे इंच टेप से। अब हम मेज़र करते हैं इनको विड्थ के अलोंग। ये मैंने विड्थ के अलोंग यहाँ से इंच टेप लगा करके ये देखिए, ये यहाँ पे मैच किया है। तो ये आ रहा है हमारा two hundred twenty eight centimetre. हम इस रेफरेंस इस वैल्यू को भी नोट कर लेते हैं और नोट करने के बाद हम इसको रेफरेंस वैल्यू से मैच करेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने विड्थ के अलोंग मेजर करके इसको भी नोट कर लिया है। अब हम क्या करते हैं, इसको हाइट के अकॉर्डिंग, हाइट के अलोंग में इसकी डेप्थ डेप्थ को मेजर करेंगे और फिर उसको रेफरेंस वैल्यू से फिर इसको कंपेयर करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, अब मैंने इसको डेप्थ के अकॉर्डिंग या हाइट के अकॉर्डिंग इनको रख लिया है। इसको हम वर्टिकली भी रख सकते हैं, लेकिन वर्टिकली हमारी ट्वेंटी bricks को रखना पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये bricks जो है इधर उधर गिर सकती हैं। तो इसलिए मैंने इसको हॉरिजॉन्टल प्लेन पर ही विड्थ को मेज़र करने के लिए इस तरीके से रखा हुआ है। तो हम इसको मेज़र करेंगे, तब जब मेज़र करेंगे तो यहाँ से ये मैंने इंच टेप रख के मेज़र करना स्टार्ट किया और जब मेज़र करना स्टार्ट किया है तो यहाँ से इसकी जो हाइट निकलेगी वो होगी हमारी one forty three and one forty three and half, यानी कि एक सौ तैंतालीस साढ़े एक सौ तैंतालीस निकलेगी। तो हम इसको भी नोट कर लेते हैं। हम इसकी डेप्थ को इधर से भी मेज़र कर सकते हैं और इसकी डेप्थ को किसी भी डायरेक्शन से मेज़र कर सकते हैं, क्योंकि विड्थ जो है वो डेप्थ जो है इधर से भी ब्रिक की इतनी ही होगी और इस तरफ से भी ब्रिक की डेप्थ उतनी ही होगी। तो हम किसी भी डायरेक्शन से मेज़र कर सकते हैं, चाहे इधर से कर दें, इधर से करेंगे तब भी हमारी लगभग लगभग इतनी ही आएगी, देखो वन फोर्टी थ्री। या फिर हम इसको दूसरी डायरेक्शन से भी मेज़र कर सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए, ये भी हमारी वन फोर्टी थ्री ही आएगी हाइट के अकॉर्डिंग। तो अब हम इनको नोट कर लेते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने हाइट के अलोंग भी मेज़र करके इनके
डिस्टेंस को मेजर कर लिया है। और अब हम क्या करते हैं, रेफरेंस वैल्यू से कंपेयर करें। तो दोस्तों देखिए, ये मैंने कुछ रेफरेंस वैल्यू के बारे में कुछ लिखा हुआ है। Shape and size का जब टेस्ट करते हैं, ट्वेंटी bricks को रैंडमली सेलेक्ट करते हैं और उनके shape और साइज़ के लिए हम क्या करते हैं, उनकी लेंथ जो रेफरेंस वैल्यू जो है, ये आप बुक्स में हमेशा पढ़ते होंगे कि रेफरेंस वैल्यू जो दी होती है, लेंथ जो है थ्री सिक्सटी एट सेंटीमीटर से लेकर थ्री नाइन्टी टू सेंटीमीटर तक होनी चाहिए, जबकि हमारी फोर सिक्सटी वन सेंटीमीटर आई हुई है वैल्यू और विड्थ में वन सेवेंटी फोर सेंटीमीटर से वन एटी सिक्स सेंटीमीटर आई है रेफरेंस वैल्यू होती है, और हमारी एग्जैक्ट ऑब्जर्वेशन के बाद टू ट्वेंटी एट आई है। ये ऐसा क्यों इतना डिफरेंस है वो भी मैं आपको बताऊंगा क्यों इतना डिफरेंस आ रहा है। हाइट के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो हाइट के अकॉर्डिंग जो हमारी ब्रिक की डिस्टेंस आ रखी है वो है वन सेवेंटी फोर से लेकर के वन एटी सिक्स सेंटीमीटर तक। ये वन फोर्टी थ्री सेंटीमीटर आई, ये लाई करती है इस वैल्यू को लगभग लगभग उसी वैल्यू के नियरेस्ट है। अब इतना डिफरेंस क्यों आ रहा है इसके बारे में भी आपको दोस्तों बताऊंगा, क्योंकि हमारे जो नॉर्मली ब्रिक को अडॉप्ट किया जाता है कंस्ट्रक्शन साइट पर या फिर हम किसी भी जगह पर ब्रिक को यूज़ करते हैं, वो हमने तो पढ़ा हुआ है nineteen into nine into nine centimetre, लेकिन जो अडॉप्ट किया जाता है वो अडॉप्ट की जाती है twenty three centimetre into eleven point four centimetre और सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। ये जो है नॉर्मली हम कंस्ट्रक्शन साइट पर इस ब्रिक को यूज़ करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि नॉर्मली ये यूज़ करते भी हैं या नहीं, तो इसलिए अब मैं आपको एक ब्रिक का साइज़ मेज़र करके दिखाऊंगा जो इस एग्जैक्ट इसी साइज़ की होगी। तो दोस्तों देखिए, अब मैं इसमें से किसी एक ब्रिक को रैंडमली चूज़ करूंगा और उसको आपको मेज़र करके दिखाऊंगा कि जो हमारे कंस्ट्रक्शन साइट पर नॉर्मली ब्रिक you adopt की जाती है। तो आइए देखते हैं हम दोस्तों। अब मैंने क्या किया, इस ब्रिक को चूज़ किया, इस ब्रिक को मैं आपको साइज़ मेज़र करके दिखाता हूँ। देखिए इस ब्रिक का जो साइज़ है वो नॉर्मली दिया हुआ है वो है twenty two twenty two centimetre. और अब हम देखते हैं इसके विड्थ को, डेप्थ को देख लेते हैं। डेप्थ जो है वो है अप्रॉक्स अप्रॉक्स नहीं एग्जैक्ट है seven seven point something centimetre, seven seven centimetre है। और ये देख लेते हैं हम इसकी विड्थ के अलोंग मेजर करते हैं तो विड्थ के अलोंग में क्या है, विड्थ का लॉन्ग जो है दोस्तों eleven point eleven point something में आ रखी है वैल्यू, आप देख सकते हैं इसमें इलेवन पॉइंट फाइव, जबकि हमारी जो प्रेफरेंस वैल्यू होती है वो इलेवन पॉइंट सिक्स होती है अडॉप्ट की हुई वैल्यू। अगर हम किसी और ब्रिक को भी, ये थोड़ा बहुत अंतर आ जाता है इनमें, कोई ब्रिक हमारी ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर की होती है, ये देखिए ये ट्वेंटी थ्री की है, इसको मेजर करता हूँ तो ये ट्वेंटी एंड हाफ है और ये हमारी ट्वेंटी थ्री है। और इसी तरीके से ये हमारे ब्रिक जो है थोड़ा बहुत जो अंतर आ जाता है, क्योंकि इनमें ट्रांसपोर्टेशन में और
जब हमको जब हम इन्हें भट्टे में पकाते हैं तो थोड़ा बहुत श्रिंकेज आ जाता है हीट की वजह से। तो दोस्तों आज का मेरा वीडियो कैसा लगा, आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने ही दोस्तों जो साइट पर वर्क कर रहे हैं उनको इस टेस्ट के बारे में बताइए। कॉलेज में पढ़ रहे हैं उन्हें भी इस टेस्ट के बारे में बताइए। अगर कॉलेज में टेस्ट नहीं हो पाते हैं तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं कि ब्रिक टेस्ट कैसे किया जाता है Shape and size के लिए। Thank you दोस्तों।